बच्चों, कक्षा 11 भूगोल विषय की पुस्तक भौतिक भूगोल के मूल सिद्धांत, इस बुक के चैप्टर नंबर 13 जिसका नाम है बच्चों महासागरीय जल, इस चैप्टर का हम अध्ययन कर रहे थे। भाग एक में हमने देखा कि किस प्रकार से महासागरीय अधः स्थल के उच्चावच होते हैं और उनके विभिन्न स्थितियों के बारे में जाना। आज की क्लास में बच्चों हम देखेंगे महासागरीय जल का तापमान, और ये जो महासागरीय जल का जो तापमान है बच्चों वो पूरे महासागर को और साथ ही साथ में इस पूरी पृथ्वी को किस प्रकार से प्रभावित करता है। साथ ही बच्चों यह भी देखेंगे कि महासागरीय जल का जो तापमान है वो किन वजह से कम पाया जाता है या किन स्थानों में कम या ज़्यादा पाया जाता है। तो आइए बच्चों स्टार्ट करते हैं महासागरीय जल का तापमान। महासागरीय जल का तापमान में हम देखेंगे कि विभिन्न महासागरों में तापमान की स्थानिक ऊर्ध्वाधर भिन्नताओं के बारे में बताया गया है। तो यहाँ पर बच्चों क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर, क्षैतिज कि किस प्रकार से एक स्थान से दूसरे स्थान का महासागरों के जो तापमान है वो किस प्रकार से भिन्न है। साथ ही बच्चों ऊर्ध्वाधर लंबवत रूप से एक ही स्थान पर महासागरीय जल का ऊपरी स्तर से निचली गहराइयों तक किस प्रकार से उसके तापमान में भिन्नता होती है और उसका क्या प्रभाव है, यह हम इसमें देखेंगे। महासागरीय जल भूमि की तरह सौर ऊर्जा के द्वारा गर्म होता है। अर्थात बच्चों मैंने पहले भी बताया था कि इस भूधरा पर यदि तापमान का एकमात्र कोई सोर्स है तो वो है सूर्य, वो है सूर्य। डायरेक्टली यदि मैं बात करूं, इनडायरेक्टली की मैं और भी बहुत सारी चीज़ें आ जाती है, जैसे कि पृथ्वी के अंदर की खुद की तापमान या ज्वालामुखी से निकलने वाले तापमान आदि आदि विभिन्न दूसरे प्रकार के, लेकिन मुख्य रूप से मेनली यदि कोई तापमान का सोर्स है तो वो है सूर्य। जैसे स्थल खंड पर तापमान किससे प्राप्त होता है, सूर्य से प्राप्त होता है, उसी प्रकार से बच्चों यहाँ महासागरीय जो जल है वो भी सूर्य के तापमान से ही गर्म होता है। ठीक है, अब स्थल की तुलना में जल के तापन व शीतलन की प्रक्रिया धीमी होती है। ये मैंने पहले भी बताया था बच्चों, पिछली क्लास में भी बताया था कि जल और स्थल की यदि हम बात करें तो दोनों की तुलना करें यदि हम जल्दी गर्म और ठंड धीरे से गर्म होने में, तो जल की ये विशेषता होती है कि वो धीरे धीरे गर्म होता है और धीरे धीरे ही ठंडा होता है। इसके विपरीत बच्चों स्थल भाग में क्या होता है कि वो जल्दी से गर्म हो जाता है और जल्दी से ही ठंडा हो जाता है। तो ये इसकी विशेषता हुई। ठीक है, और इसी विशेषता के कारण बच्चों कि जो महासागरीय जो भाग है, महासागरों में जो तापमान की अवस्था देखी जाती है वो धीरे धीरे गर्म होती है और धीरे धीरे ही ठंडी होती है। तापमान को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं इसके बारे में देखते हैं कि तापमान के वितरण को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से हैं। तो सबसे पहली जो चीज आएगी वो आएगी अक्षांश, अर्थात उसकी स्थिति क्या है। और हम भूगोल के विद्यार्थी हैं बच्चों, भूगोल में स्थान केंद्र बिंदु में होता है, अर्थात यहाँ पर किस स्थान पर है, आखिर वो कहाँ पर है, ये हमारे लिए मुख्य मुद्दा होता है भूगोल के विद्यार्थियों के लिए।
तो अक्षांश के आखिर में वो जो स्थान है वो किस अक्षांश पर है, कहाँ पर है, ठीक है। अब वो हम जानते हैं बच्चों कि यदि ये वो भूमध्य के रेखा के समीप है, भूमध्य रेखा के समीप है तो तापमान उच्च होगा। और जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर जाएंगे, जैसे जैसे हम बच्चों ध्रुवों की ओर जाएंगे, चाहे उत्तरी ध्रुव की ओर हो चाहे दक्षिणी ध्रुव की ओर हो, तो जैसे जैसे हम ध्रुवों की ओर जाएंगे वैसे वैसे तापमान में कमी होती जाएगी और उसी का प्रभाव हमें यहाँ पर भी दिखाई देगा। ध्रुवों की ओर प्रवेशी सौर्य विकिरण की मात्रा घटने के कारण महासागरों के सतही जल का तापमान विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर घटता चला जाता है। विषुवत वृत्त से चाहे उत्तर ध्रुव हो चाहे दक्षिणी ध्रुव हो, दोनों ध्रुवों की तरफ जाने पर तापमान में कमी आने के कारण बच्चों महासागरों का जो तापमान है वो भी कम होता हुआ जाता है। तो पहला हमारा कारण हो गया अक्षांश। दूसरा है बच्चों स्थल एवं जल का असमान वितरण। स्थल और जल, बच्चों हम यदि हम जब पूरी पृथ्वी को देखें, यदि हम पूरी पृथ्वी को देखें तो गोलार्धों में यदि पृथ्वी को बांट दे तो उत्तरी गोलार्ध में बच्चों यहाँ पर हम देखें तो उत्तरी गोलार्ध में ये नॉर्दर्न हेमिस्फीयर जो उत्तरी गोलार्ध है यहाँ पर, और साउदर्न हेमिस्फीयर जो दक्षिणी गोलार्ध है, यहाँ की जो स्थिति है अर्थात जल और स्थल का जो वितरण है वो बिल्कुल असमान है। उत्तरी गोलार्ध में स्थल भाग की अधिकता है और दक्षिणी गोलार्ध में जल भाग की अधिकता है, और यह भी तापमान को प्रभावित करता है। तो उत्तरी गोलार्ध के महासागर दक्षिणी गोलार्ध के महासागरों की अपेक्षा स्थल के बहुत बड़े भाग से जुड़े होने के कारण अधिक मात्रा में उष्मा प्राप्त करते हैं। जो उत्तरी गोलार्ध के जो क्षेत्र है वो अधिक मात्रा में उष्मा प्राप्त करता है और जो दक्षिणी गोलार्ध का जो क्षेत्र है वो अपेक्षाकृत कम तापमान प्राप्त करता है। ठीक है, ये भी हमारा दूसरा कारण हुआ स्थल एवं जल का असमान वितरण। तीसरा जो कारण बनता है बच्चों वो है सनातन पवने। सनातन पवने जो है वो किस प्रकार से तापमान को प्रभावित करती है, इसका हमने अल नीनो ला नीनो में भी बच्चों देख लिया था। वहां पर भी इस प्रकार की चीजें देखी थी कि किस प्रकार से बच्चों, किस प्रकार से ये जो व्यापारिक पवने हैं बच्चों, ये व्यापारिक पवने हैं, साथ ही बच्चों यहाँ पर जो ध्रुवीय के समीप और ये पछुआ पवने हैं। तो यहाँ पर बच्चों ये व्यापारिक पवने हैं जिसे ट्रेड विंड हमने कहा, ये पछुआ पवने हैं, ये पछुआ पवने हैं, ठीक है, और ये पूर्व ध्रुवीय पवने हैं और ये ध्रुवीय पवन, इन्हें सनातनी पवने कहते हैं, जैसे कि हमने पिछले चैप्टर में भी पढ़ा था। तो सनातन जो पवने हैं, जो सनातन पवने हैं बच्चों, उन सनातन पवनों के प्रभाव को भी तापमान में देखा जाता है। जब तापमान बच्चों यह किस प्रकार से प्रभावित होता है कि जैसे यहाँ पर पवनें चली, जिसे हमने यहाँ पर ट्रेड विंड या व्यापारी पवनें कहा, तो ये अपने साथ में जल के ऊपरी स्तर को भी ले जाती है, ऊपरी स्तर को भी आगे ले जाती है, और आगे ले जाने के कारण वहां पर जहां से वो पानी गया वहां नीचे से ठंडा पानी आ जाता है, जिसे क्या कहते हैं, शीत जल उद्वेलन कहते हैं। तो जहां से लेकर के, माना कि यहां से पवनें लेकर के गई, यहाँ से इधर की तरफ पवनें लेकर के गई बच्चों, यहाँ से इधर की साइड लेकर के गई, तो यहाँ से गया पानी, ठीक है, महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों से यदि मैं बात करूं तो महाद्वीपों के पश्चिमी किनारों से यहाँ से गया तो यहाँ शीत जल का उद्वेलन होगा। यहाँ के जो ऊपरी परत है, महासागरों की जो ऊपरी परत है, वो पवनों के साथ में चलेगी और नीचे से ठंडा पानी आ जाएगा, और नीचे से ठंडा पानी आता है उसे शीत जल उद्वेलन कहते हैं। और जहां पर ये ले जाकर के खत्म होती है वहां तापमान में बढ़ोतरी देखी जाती है। साथ ही बच्चों यह भी देखा जाता है कि जल का जो ढाल है, जल का जो ढाल है वो यहाँ ऊंचाई पे हो जाता है और यह नीचाई पे हो जाता है। इस प्रकार से जल का ढाल भी हो जाता है। तो यह जो सनातन पवनें हैं बच्चों, यह भी तापमान को प्रभावित करती है। स्थल से महासागरों की तरफ बहने वाली पवनें महासागरों के सतही गर्म जल को तट से दूर धकेल देती है, जिसके परिणाम स्वरूप नीचे का ठंडा जल ऊपर की ओर आ जाता है। परिणाम स्वरूप तापमान में देशांतरीय अंतर आता है। इसके विपरीत अभितटीय पवनें गर्म जल को तट पर जमा कर देती है और इससे तापमान बढ़ जाता है। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पर हमने देखा कि सनातन जो पवनें हैं वो किस प्रकार से तापमान को प्रभावित करती है। अगला है बच्चों महासागरीय धाराएं। बच्चों हम अगले चैप्टर में इसको विस्तार से पढ़ेंगे कि किस प्रकार से जो धाराएं हैं वो एक जगह से दूसरे जगह पे जाती है और किस प्रकार से जहां पर वो जा रही है वहां के क्षेत्र को प्रभावित करेगी। तो गर्म महासागरीय धाराएं ठंडे क्षेत्रों में तापमान को बढ़ा देती है, जबकि ठंडी धाराएं गर्म महासागरीय क्षेत्रों में तापमान को घटा देती है। अब बच्चों यदि ये कोई धारा बह रही है और ये गर्म धारा है, ठीक है, ये गर्म धारा है, तो यदि गर्म धारा है तो ठंडे स्थान पर जाएगी और वहां जाकर के तापमान में वृद्धि कर देगी, ठीक है। उसी प्रकार से यदि ये ठंडी धारा हुई, यदि बच्चों यही ठंडी धारा हो गई तो ये तापमान को घटा देती है। इसका विस्तृत अध्ययन हम अगले चैप्टर में करेंगे।
गल्फ स्ट्रीम जो कि कैसी है, गर्म धारा है, ठीक है, गल्फ स्ट्रीम एक गर्म धारा है जो उत्तर अमेरिका के पूर्वी तट तथा यूरोप के पश्चिमी तट के तापमान को बढ़ा देती है। नीचे से चलती है, नीचे से इस प्रकार से चलती है और चल करके चूंकि भूमध्य रेखीय क्षेत्रों से निकलती है और ध्रुवों की तरफ जाती है, अर्थात उत्तर में जाती है, और इस कारण से गर्म धारा होती है और गर्म धारा होने के कारण यह उत्तरी अमेरिका के पूर्वी क्षेत्रों में, ठीक है, ये उत्तरी अमेरिका का पूर्वी क्षेत्र है, यहाँ से निकल करके और यूरोप के पश्चिम तट तक पहुंचती है और गर्म धारा के रूप में हमें प्राप्त होती है। जबकि लेब्राडोर धारा, ठंडी धारा जो है वो उत्तर अमेरिका के उत्तर पूर्वी तट के नजदीक के तापमान को कम कर देती है। तो ये जो ठंडी धारा है और गर्म धारा है ये भी अपना प्रभाव दिखाती है, इससे भी तापमान प्रभावित होता है महासागरीय जल का बच्चों। इसके बाद देखते हैं कि ये सभी कारक महासागरीय धाराओं के तापमान को स्थानिक रूप से प्रभावित करते हैं। निम्न अक्षांशों में स्थित परिवेष्टित समुद्रों का तापमान खुले समुद्रों की अपेक्षा अधिक होता है। अब ये बच्चों एक लाइन आई यहाँ पर कि निम्न अक्षांशों पे, अब निम्न अक्षांशों से क्या तात्पर्य है, अर्थात भूमध्य रेखीय क्षेत्रों पे नजदीक। यहाँ पर निम्न अक्षांश है क्योंकि जीरो डिग्री अक्षांश है, ये निम्न है, यहाँ नब्बे डिग्री है, ये उच्च अक्षांश है। तो निम्न अक्षांशों में स्थित परिवेष्टित समुद्रों का तापमान, अर्थात जो बंद समुद्र है, ठीक है, जो चारों तरफ स्थल से, चारों तरफ स्थल से रुद्ध है, ठीक है, उसे परिवेष्टित समुद्रों का तापमान खुले समुद्रों की, यदि ये खुला समुद्र है बच्चों, माना कि खुले समुद्रों की अपेक्षा अधिक होता है, यहाँ का जो तापमान है वो अधिक होगा बजाय के यहाँ। ये मैं निम्न अक्षांशों की बात कर रहा हूं बच्चों, निम्न अक्षांशों में जो बंद सागर है, ठीक है, जो बंद सागर है उनका तापमान खुले सागरों की अपेक्षा अधिक होगा, ठीक है, इनका तापमान अधिक होगा बजाय के खुले सागरों की, ठीक है। जबकि उच्च अक्षांशों में स्थित परिवेष्टित समुद्रों का तापमान खुले समुद्रों की अपेक्षा कम होता है। क्यों होता है बच्चों, इसका क्या कारण है? इसका कई सारे कारण हो सकते हैं। पहला कारण तो यह है बच्चों कि जो अक्षांश है यहाँ पर, जो निम्न अक्षांश है यहाँ पर ये अधिक होगा, ये लो होगा, और यहाँ की यदि मैं बात करूँ तो ये लो होगा और ये अधिक होगा। मैंने इस तरीके से साइन बना दिए हैं बच्चों इसे समझने के लिए। तो यहाँ पे यदि निम्न अक्षांशों की यदि मैं बात करूं तो निम्न अक्षांशों में तो बच्चों पहली बात तो यह है कि यहाँ पर अधिक होने का कारण एक तो तापमान कैसा है, यहाँ पर ज़्यादा है, ज़्यादा तापमान है। अब आप कहोगे कि तापमान तो खुले सागरों में भी ज़्यादा है, लेकिन जो खुले सागर है उसमें क्या है कि बिल्कुल दूसरे सागरों से मिला हुआ होता है या बड़े महासागरों से जुड़ा हुआ होता है।
तो बच्चों खुले सागरों में जो तापमान पुनर्वितरण हो जाता है, अर्थात यहाँ पर खुला होने के कारण तापमान में पुनर्वितरण हो जाता है, जबकि यहाँ बंद होने के कारण तापमान बिल्कुल बंद रहता है, वो किसी दूसरे से तापमान को शेयर नहीं कर सकता। दूसरा कारण बच्चों यहाँ पर ये भी होता है कि यहाँ पर उच्च यहाँ पर जो तापमान उच्च है, जबकि यहाँ जो खुले सागर है वहाँ ठंडी धाराएँ आ जाती है, ठीक है, तो उसके तापमान को भी कम कर सकती है। इसके विपरीत यदि हम बात करें बच्चों उच्च अक्षांशों में, तो उच्च अक्षांशों में जो बंद सागर है, जो बंद सागर है उच्च अक्षांशों में, उनका तापमान कम पाया जाता है क्योंकि वहाँ ऑलरेडी तापमान कम होता है, उच्च अक्षांशों का तापमान कम होता है। लेकिन खुले सागरों, दूसरे सागरों से तापमान का पुनर्वितरण करने के कारण, उनके तापमान को एक दूसरे से पुनर्वितरण करने के कारण क्या है, तापमान उनका उच्च रहता है अपेक्षाकृत रूप से। इसके अपेक्षा की बात करें और इसके अपेक्षा की बात करें तो दोनों में इस तरीके से समन्वय रहता है। तापमान का ऊर्ध्वाधर तथा क्षैतिज वितरण, किस प्रकार से क्षैतिज वितरण होगा एक स्थान से दूसरे स्थान का, और ऊर्ध्वाधर अर्थात लंबवत रूप से किस प्रकार का तापमान का वितरण होगा, यह देखने वाली बात है। तो महासागरीय जल की तापीय गहराई का पार्श्व चित्र यह दर्शाता है कि बढ़ती हुई गहराई के साथ तापमान घटता है, बढ़ती हुई गहराई के साथ तापमान घटता है। बच्चों ये देखने वाली बात है कि जैसे जैसे हम गहराई में जाते हैं, ठीक है, ऊपर से नीचे गहराई में जाते हैं, वैसे वैसे तापमान घटता है। पार्श्व चित्र महासागर के सतही जल एवं गहरी परतों के बीच सीमा क्षेत्र को दर्शाता है। अब इस चित्र में बच्चों हम देख सकते हैं कि यहाँ पर, यहाँ स्टार्टिंग में जहाँ पर बिल्कुल सतह है, महासागरीय सतह पर तापमान काफी उच्च मात्रा में पाया जाता है, काफी उच्च मात्रा में पाया जाता है। हालाँकि बच्चों यह डिपेंड ये भी करेगा कि वो क्षेत्र कहाँ पर है, भूमध्यरेखीय क्षेत्रों में है, मध्य अक्षांशों में है, या फिर वो ध्रुवीय क्षेत्रों में है, वो कहाँ पर है। लेकिन फिर भी बच्चों यदि हम भूमध्य रेखीय क्षेत्रों की बात करें तो यह तापमान नीचे जाने पर, नीचे जाने पर तापमान में इस प्रकार से कमी आती है और लगभग सौ, लगभग बच्चों 100 मीटर से 400 मीटर की एक रेंज होती है अलग-अलग क्षेत्रों में, वहाँ आने पर इसमें तेजी से कमी जा-, देखी जाती है, तेजी से कमी देखी गई, इसे ताप प्रवणता क्षेत्र कहते हैं। और फिर 1000 मीटर की, लगभग 1000 मीटर की गहराई पर जाकर के इसमें कमी तो आती है, लेकिन बहुत कम गति से कमी आती है, ठीक है। तो इस तरीके का जो चित्र हमने बताया कि तापमान में कमी आ रही है, इधर से यदि इधर जाते हैं तो तापमान में कमी आती है गहराई के साथ में, गहराई के साथ में महासागरीय जल के तापमान में किस प्रकार से प्रभाव होता है, इसका हमने इस चित्र के द्वारा दर्शाया है, ठीक है। तो शुरुआत में तापमान में हल्की कमी आती है और एक क्षेत्र जो ताप प्रवणता क्षेत्र कहलाता है उसमें एकदम से इसमें कमी आती है और इसे ताप प्रवणता क्षेत्र कहा। और यहाँ पर आने के बाद इसमें ना के बराबर या नगण्य मात्रा में कमी आती है। कमी तो आती है, ठीक है, जैसे जैसे नीचे की ओर जाते हैं। यह सीमा समुद्री सतह से लगभग 100 से 400 मीटर नीचे प्रारंभ होती है और कई सौ मीटर नीचे तक जाती है, ठीक है। वह सीमा क्षेत्र जहां तापमान में तीव्र गिरावट आती है ताप प्रवणता या थर्मोक्लाइन कहलाता है। ताप प्रवणता, मैं चित्र में दोबारा देख लेते हैं बच्चों। ताप प्रवणता यहां पर ये सामान्य रूप से ताप में कमी आई, लेकिन बच्चों यहां पर बहुत तेजी से ताप में कमी आई, तो इसे क्षेत्र को क्या कहा? ताप प्रवणता क्षेत्र, थर्मोक्लाइन। उसके बाद ये तीसरी जो लेयर है इसमें कमी आई और इसमें बहुत ज्यादा कमी नहीं आई, लेकिन तेजी से जिसमें कमी आई उसे ताप प्रवणता क्षेत्र कहते हैं, थर्मोक्लाइन। जल के जल के कुल आयतन का लगभग 90 प्रतिशत गहरे महासागर में ताप प्रवणता के नीचे पाया जाता है। जो 90 प्रतिशत गहरे महासागर में ताप प्रवणता के नीचे पाया जाता है, नीचे स्तर पे पाया जाता है। इस क्षेत्र में तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस पहुंच जाता है। जो तीसरे लेयर की हम बात कर रहे हैं बच्चों, वहां पर जीरो डिग्री तक टेम्परेचर पहुंच जाता है। मध्य एवं निम्न अक्षांशों में महासागरों के तापमान की संरचना को सतह से तली की ओर तीन परतों वाली प्रणाली के रूप में समझाया जा सकता है। तो तीन परत यहां पर होती है। यदि हम लंबवत या ऊर्ध्वाधर बात करें बच्चों तो तीन परत होती है, पहली परत, दूसरी परत और तीसरी परत। पहली परत गर्म महासागरीय जल की सबसे ऊपरी परत होती है। यहां पर हमने देखा था बच्चों कि जो पहली परत होती है वो गर्म होती है, ठीक है, जो लगभग 500 मीटर मोटी होती है और इसका तापमान 20 डिग्री से 25 डिग्री के बीच होता है। यहां पर 500 मीटर और यहां पर यदि मैं लगभग 1000 मीटर की बात करूं और ये बिल्कुल अथाह गहराइयों में है, तो यहां पर यदि मैं बात करूं तो 20 से 25 डिग्री के बीच में यहां पर तापमान पाया जाता है पहली परत के रूप में। पहली परत, ये दूसरी परत और ये तीसरी परत। उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में यह परत पूरे वर्ष उपस्थित होती है, जबकि मध्य अक्षांशों में यह केवल ग्रीष्म ऋतु में विकसित होती है। अब उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है तो तापमान ज्यादा होगा, तापमान ज्यादा होगा तो यहाँ पर ऊपरी जो परत है बच्चों, पहली जो परत है उसमें बहुत अधिक तापमान होगा, लगभग 20 से 25 डिग्री तक यहाँ का तापमान हो सकता है। लेकिन यदि मध्य अक्षांशीय है तो केवल गर्मी के समय ही यहाँ पर तापमान अधिक होगा, बाकी तापमान कम होगा। इसको बच्चों, इस चित्र को हम अच्छे से देखें तो इसमें अच्छे से हमें समझ में आएगा कि यहाँ पर किस प्रकार से है। ट्रॉपिकल का मतलब होता है उष्णकटिबंधीय, मिड लैटिट्यूड का मतलब होता है मध्य अक्षांशीय और पोलर यानी ध्रुवीय। तो बच्चों यहाँ पर ध्रुवीय क्षेत्र, यहाँ पर मध्य अक्षांशीय क्षेत्र और यहाँ पर उष्णकटिबंधीय क्षेत्र। तो ये तीन लाइन दिखाते हैं। जो लाल कलर की जो लाइन है बच्चों, ये ट्रॉपिकल, ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। यहाँ चूंकि तापमान ज्यादा होता है पहली परत का, बच्चों यहाँ पर यदि मैं परत का इस तरीके से विभाजन करूं तो ये पहली परत हो गई, ये दूसरी परत हो गई और ये तीसरी परत हो गई, ठीक है। तो पहली परत में तापमान अधिक पाया जाता है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में लाल लाइन के द्वारा हमें दिख सकता है। मध्य जो अक्षांशीय क्षेत्र है इसमें मध्य स्तर का तापमान मिलता है, लगभग 15-17 डिग्री टेम्परेचर यहाँ पर पाया जाता है अकॉर्डिंग टू उनके अक्षांश, किस प्रकार का अक्षांश है, कितनी दूरी पर है। और यदि हम बात करें पोलर क्षेत्र या ध्रुवीय क्षेत्रों में, तो वहां ध्रुवीय क्षेत्रों में तो वैसे ही तापमान बहुत कम मिलता है, ऊपरी स्तर में तापमान कम मिलता है, तो यहाँ बिल्कुल सीधी लाइन खींचती है, अर्थात यहाँ पर तापमान में कोई अंतर नहीं आता। ऊपर भी जीरो डिग्री, मध्य में दूसरी परत में भी जीरो डिग्री और तीसरी परत में भी जीरो डिग्री, तो यहाँ पर तापमान में कोई अंतर नजर नहीं आएगा। लेकिन बच्चों जैसे जैसे हम अक्षांश कम करते जाते हैं वैसे वैसे इसमें मोड़ या मुड़ाव आता जाता है, ठीक है। और यहाँ मध्य अक्षांशीय बात करें तो ये मध्य अक्षांशीय इस प्रकार से पहली परत में हमने देखा बच्चों कि तापमान उच्च पाया जाता है, ठीक है। तापमान तीनों परतों में सबसे ज्यादा उच्च पहली परत में मिलेगा। दूसरी परत जिसे हमने ताप प्रवणता क्षेत्र भी कहा था बच्चों, दूसरी परत को क्या नाम दिया था? ताप प्रवणता क्षेत्र, थर्मोक्लाइन क्षेत्र। उसमें तेजी से तापमान कम होता है, तेजी से तापमान कम हुआ बच्चों, तेजी से यहां पर तापमान कम हुआ, ठीक है। जबकि तीसरी परत में सामान्य रूप से तापमान में कमी आती है या फिर ना के बराबर नगण्य मात्रा में कमी आती है। ये तीन प्रकार की परत हमने टेम्परेचर के रूप में ऊर्ध्वाधर स्तर पर महासागरीय जल में देखे बच्चों, ठीक है। दूसरी परत जिसे ताप प्रवणता थर्मोक्लाइन परत कहा जाता है, पहली परत के नीचे स्थित होती है। इसमें गहराई के बढ़ने के साथ तापमान में तीव्र गिरावट आती है। यहाँ थर्मोक्लाइन की मोटाई 500 से 1000 मीटर तक होती है, 500 से लेकर के 1000 मीटर तक होती है अनुमानित है। तीसरी परत बहुत अधिक ठंडी होती है तथा गंभीर महासागरीय तली तक विस्तृत होती है। आर्कटिक एवं अंटार्कटिक वृत्तों में सतही जल का तापमान जीरो डिग्री सेल्सियस के निकट होता है। ऑलरेडी वहां ऊपर ऊपरी स्तर पर ही बच्चों जीरो डिग्री सेल्सियस के समीप होता है और इसलिए गहराई के साथ तापमान में बहुत कम परिवर्तन होता है, बहुत कम परिवर्तन देखने को मिलता है क्योंकि ऊपरी स्तर पर ही जीरो डिग्री है, मध्य स्तर पर भी जीरो डिग्री और नीचे वाले स्तर पर भी जीरो डिग्री होगा। यहाँ ठंडे पानी की केवल एक ही परत पाई जाती है जो सतह से गंभीर महासागरीय तली तक विस्तृत होती है, ठीक है। एक ही परत हमने देखी, एक सीधी लाइन वहां पर जा रही है, चित्र के द्वारा भी हमने देखा। महासागरों की सतह के जल का औसत तापमान लगभग 27 डिग्री सेल्सियस होता है। तो औसत यदि मैं बात करूं तो 27 डिग्री सेल्सियस औसत तापमान पाया जाता है और यह विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर क्रमिक ढंग से कम होता जाता है, जैसे कि हमने अभी यहाँ पर देखा। तो बच्चों बढ़ते हुए अक्षांशों के साथ तापमान के घटते हुए दर सामान्यतः प्रति अक्षांश 0.5 डिग्री सेंटीग्रेड होती है। इस प्रकार से लगातार रूप से यहाँ पर हमने कमी देखी। औसत तापमान 20 डिग्री अक्षांश पर लगभग 22 डिग्री सेल्सियस, 20 डिग्री अक्षांश पर 22 डिग्री सेल्सियस, 40 डिग्री अक्षांश पर 14 डिग्री सेल्सियस और ध्रुवों पर 90 डिग्री अक्षांश के आसपास 0 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है। तो इस तरीके से वहां पर हमने स्थिति देखी। उत्तरी गोलार्ध के महासागरों का तापमान दक्षिणी गोलार्ध की अपेक्षा अधिक होता है। हमने शुरुआत में इस चीज को देख लिया था बच्चों की उत्तरी गोलार्ध में स्थल भागों की अधिकता होने के कारण वहां का तापमान दक्षिणी गोलार्ध की अपेक्षा में अधिक होता है। उच्चतम तापमान विषुवत वृत्त पर नहीं बल्कि इससे कुछ उत्तर की तरफ दर्ज किया जाता है। चूंकि बच्चों यहां पर हम देख रहे हैं कि उत्तरी गोलार्ध में अधिक तापमान होता है, इस वजह से बिल्कुल बीच में, बिल्कुल बीच में बच्चों, बिल्कुल बीच में ना होकर के थोड़ा सा उत्तर दिशा में, यदि यहां पर विषुवत रेखा है तो विषुवत रेखा से हल्के से उत्तर दिशा में यहां पर सर्वाधिक उच्चतम तापमान हमें प्राप्त होगा, इस क्षेत्र में उच्चतम तापमान प्राप्त होगा। ठीक है। उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्ध का औसत वार्षिक तापमान क्रमशः उन्नीस डिग्री सेल्सियस और 16 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध का 19 और 16 डिग्री सेल्सियस के आसपास होता है। यह भिन्नता उत्तरी एवं दक्षिणी गोलार्धों में स्थल एवं जल के असमान वितरण के कारण होती है। जैसे कि हमने बताया कि उत्तरी गोलार्ध में 19 डिग्री और दक्षिणी गोलार्ध में 16 डिग्री टेम्परेचर देखा गया है। और ये क्यों होता है बच्चों? क्योंकि स्थल और जल का जो वितरण है वो असमान रूप से उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध में पाया जाता है। ठीक है बच्चों, इसके बाद देखते हैं कि यह तथ्य भली भांति जाना जाता है कि महासागरों का उच्चतम तापमान सदैव उनकी ऊपरी सतह पर होता है, क्योंकि वे सूर्य की ऊष्मा को प्रत्यक्ष रूप से प्राप्त करते हैं और यह ऊष्मा महासागरों के निचले भागों में संवहन की प्रक्रिया से प्रेषित होती है। क्योंकि ऊपरी स्तर बिल्कुल सूर्य से सीधे तौर पर ऊर्जा प्राप्त करता है, ऊष्मा प्राप्त करता है बच्चों, और इस वजह से वो ज्यादा तापमान वाला होता है, पहला स्तर ऊपरी स्तर। और नीचे वाले स्तर, नीचे वाले जो स्तर है बच्चों, संवहन की प्रक्रिया के द्वारा भी नीचे तापमान ग्रहण करते रहते हैं। इस वजह से तापमान सदैव ऊपरी स्तर का सदैव ज्यादा होता है बच्चों। परिणाम स्वरूप गहराई के साथ साथ तापमान में कमी आने लगती है, लेकिन तापमान के घटने की दर सभी जगह समान नहीं है। 200 मीटर की गहराई तक तापमान बहुत तीव्र गति से गिरता है तथा उसके बाद तापमान के घटने की दर कम होती जाती है। अब हम इस चित्र के द्वारा बच्चों, मानचित्र के द्वारा देख सकते हैं कि कौन से जगह का जो स्थान है या समताप रेखाएं दी हुई है, और समताप रेखाओं के द्वारा हम देख सकते हैं कि अलग-अलग स्थानों का, खास तौर से यदि हम बात करें बच्चों तो महासागरीय जल के अलग-अलग स्थानों का तापमान किस प्रकार से दिया हुआ है।
इस चित्र में हम देख सकते हैं। तो बच्चों यहाँ पर हम देख सकते हैं कि भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में, यहाँ भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में 28 डिग्री की टेम्परेचर की ये रेखा, समताप रेखा, ठीक है, यहाँ 25 डिग्री, ये 28 डिग्री, ये भारत के समीप। इसके बाद जैसे जैसे हम दूरी बनाते हैं 25 डिग्री, ये 25 डिग्री, ठीक है, ये 25 डिग्री, फिर 20 डिग्री, 15 डिग्री, 10 डिग्री, 5 डिग्री, ये जीरो, ये जीरो, इस प्रकार से हम अक्षांशों पर निर्भर करते हुए अलग-अलग यहाँ पर ये देख सकते हैं। एक चीज और गौर करने वाली बात है बच्चों कि दक्षिणी जो गोलार्ध है उसमें रेखाएं बिल्कुल सीधी लगभग जा रही है, लगभग सीधी सीधी रेखाएं जा रही है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में इसमें मोड़ पड़ते हैं। इसका कारण जानते हो बच्चों? इसका कारण है कि यहाँ उत्तरी गोलार्ध में स्थल भाग की अधिकता है, ठीक है, इस वजह से यहाँ पर मोड़ पड़ते हैं, जबकि दक्षिणी गोलार्ध में जल भाग की अधिकता होने के कारण ये रेखाएं बिल्कुल लगभग सीधी सीधी दिख रही है हमें, ठीक है, चाहे 5 डिग्री की रेखा हो, चाहे 0 डिग्री की हो, 10 डिग्री, 15 डिग्री, 20 डिग्री, 25 डिग्री, तो ये सारी रेखाएं हमें लगभग सीधी दिख रही है, जबकि उत्तरी गोलार्ध में ऐसा नहीं होता है। तो इस प्रकार से बच्चों आज की क्लास में हमने महासागरीय जल के तापमान को देखा। अगली क्लास में बच्चों हम महासागरीय जल की लवणता को देखेंगे। धन्यवाद बच्चों।